प्राइब दिहास को बड़ा प्राचीन है अफिवर्सों पुराना इभिहास है और मानता यहां ज्यादा बच्चों की मनों कामना यहां पर पूर्ण होती है बहुत प्राणे के एक अत्री मुनी जी रहते थे वो नाग देपका के बहुत बड़े उपासके और मुनी जी के अस्रम में एक अनंत परिवार था जो की बड़ी स्रदा और भावना से उनकी सेवा किया करता था और उस अनंत परिवार में कन्या का जनम हुआ तो कन्या बड़ी होने पर जैसे माता पिता अत्री मुनी जी के आस्रम में पूजा भावना में पाट पूजा करते रहे उसी तरह हुए कन्या भी उसी भाव से स्रदा से पूजा पाट करती रहे तो उनकी चद्धा परिवार से अनंत परिवार से कन्या का विवार में को कन्या बड़ी प्रशन i.k कुछन जी मोनी जिए उसके के सिर्पर लगते हैं पुर्ण आपको संथा योग नहीं है आया पढ़ाम करती है चली जाती है लेकिन उसके आवागमन और भावना स्रधा में जरा सभी कोई अंतर नहीं आता तो मुनी जी भाव से स्रधा से बहुत प्रशन होते हैं कि आज कि इस कल्यूंग दोर में इतनी भावना उसरधा मुनी जी दुबारा अपनी उस कन्या के लिए प्रशन है तो हमको करने के लिए बर्दान चाहिए बोले क्या बताओ तो उन्होंने वही पुत्त्र की प्राप्ति के लिए कहा कि हम आरी यही है अर्दास कि आप उनकी जोली में बेटे का सुभ दीजिए तो नाग देबता जी ने सेहीं बात रिपीट की कि आप तो जानते महराज ने कहा चलो आपकी भाव से मैं प्रशन हूं मेरा खुद का एक अंस उनकी कोक से जनम लेगा लेकिन एक सर्थ है कभी डांटेंगी मारेंगी नहीं अगर यह सट को कबूल कर लेती है तो आप उनकी जोली में कोई भी फल डाल दीजिएगा तो मेरा खुद का अंस उन में फ़ल डालते हैं तो चड़ा परिवार में एक अधिभुत बालक पैदा होता है नाग देवताजी का प्रूप पैदा होता है और उनका नाम सोड़ी रखा जाता है दिनों दिन समय बदलता जाता है वहमारे जिसे बाबाजी कन निचे तालाब है तो पहले ज़वाने में तो मा जैसे कपड़ा दो के सुखने को डाले तो वहीं बालक सोडी खिलते के तुस कपड़े को उठाए और पानी जाल से उठाकर पानी में तो बोले मा ये सब छोड़ो चलो मुझे भूख लगी है भोजन दो दूद दो तो मा ने बोला बिटा रुबो कपड़ा सुखने के सुखवाने को डाले वैसे उठाके पानी में भेग देते तो जैसे माताएं अपने बच्चों पर हिज आते हैं तो वैसे मा को गुसा आ गया कि बालक जैसे तू कपड़ा फेक रहा है से तू जा डूब पर तो बालक सोडी ने का अच्छा मा मैं जाओं डूब मरूं हाँ ज माराज जी मुझे मेरे पुत्र से मिलवा दीजीए एक बार मिलवा दिचे गया हूं मा को ऊस बालक का सहरा जो नागदेवता के शोरूप में तलाप से बाहर निकले सद्वरूप पूरा नागदेवता का बीच में बालक का मुक्ष बाहर निकले बहुतने माता हमारा और आपका साथ यहीं तक था तो यह घटना अनंत चोधिस 2 बादरपद के सुकलपक्ष अनंत चोदश की है उस दिन बाबा जी तालाब मेशे नाग सवरूप में बाहर निकले थे और उस दिना से हर शाल मेला लगाया जाता है तो मा से बालक शोडी ने काम माता हमारा और आपका साथ यहीं तक था लेकिन आज के बाद जो आपका चड़ मिशेश रूप से पुत्र की प्राप्ति के लिए संतान भाईयों को में बहनों को भाई बिए याँ से आये माताओं को पुत्र की प्राप्ति होती ती है और हर कामना यहां पर वो जीन रिशाखर बाज रोड़ल महराज की जै